जए शिव शम्बू भक्तू आपका एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल अगोरी बाबा की अगोर शक्ति मंतर टोटके के अंदर आपका स्वागत है अगर आपने अभी तक हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और साथे साथ बेल लेकिन को जुरूप पैस करें जिससे हम अपनी नहीं वीडियो की नोटफिक्सन हम आपको सबसे पहले प्राप्त करा सके हैं भक्तूब चलिए भक्तूब आज हम जानते हैं शत्रू से हो गय हो तो परिशान तो करें यह उपाई आज हम आपके लिए कैसा उपाई लेके आए हैं जिस उपाई के मदद से आप अपने घर बेटे आप अपने शत्रू को सजा दे सकती हो उससे छोटकारा पास सकती हो तो चलिए आज हम जानते हैं इस तोटके की विदे के बारे में इस तोटके की जो विदी है वह कुछ इस पहले भक्तो आपको अपने एक शत्रू का आटे का एक पुतला बनाना है और उस पुतले के उपर आपको अपने शत्रू का नाम लिखना है शत्रू का नाम आपको लाल पैन से लिखना है उसके बाद में उस पुतले को अपने दाइने आपके थेली पे रखे थेली पे रखने और आपका जो शत्रू है उस शत्रू का साथ बल नाम बोले और आपकी क्या मनुकामना है वे मनुकामना मांगने मनुकामना मांगने के बाद में वे जो आठी का पुतला है उसे पुतले को आप बेदी नदी में फेंग दे या पानी के तलाम में फेंग दे सिर्फ आपको इतना सा यह काम करना है यही काम करने से जो आपका शत्रू है उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा और उसे आप अपने मन चाई सदा दे सकती हूँ बहुती आसाने से वैसे तो भक्तों हमने आपको इसी वीडियो के अंदर सारी बाते बता दी है तोटकी की वीडियो हमने बता दी है तोटका आपको कैसे सित करना है किस वीडियो से करना है हमने आपको इसी वीडियो के अंदर बता दिया है अगर आप किसे कारण आपसे यह तोटका नहीं हो पारे आपने ही कर पारे हूँ तो हमने आपके सुवदय के लिए हमारी अगुरी बाबाजी की नंबर हैं जो कि वीडियो के अंत में लिख कर उपलत करवाएं हैं हम आपके सुवदय के लिए हमारी अगुरी बाबाजी की नंबर हैं बहे दोरा देते हैं हरहल महाज़